खोजी ख़बर और अच्छी ख़बरों के साथ बने रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के घंटी जोड़ दबाएं और ख़बर अच्छी लगे तो उसे लाइक भी करें और सेर भी करें सीवान में खुल गया है सभी सुविधाओं से लैस खुली कॉम्पिटराइच एकुरेट डियागनोसिक स्लैब अब जाज के लिए आपको कहीं बाहर जाने की जोड़ती है सभी प्रकारगे जाज आप सीवान में उपलब दें सुसासन बाबू की सरकार अब तो कीजिये करवाई कई आप से फर्यात लगाते लगाते अन्होनी ना हो जाए डबंग लगतार कर रहे हैं गोली बारी और पिहार की खेट अपराद मुप पिहार की कलपना कर रहे हैं और मुंगेर में अपराधी नेताओं को खुले आम दे रहे हैं जान से मारने की भंकी रविवार की देराथ जीला परिसर्ट सदक से मीटू रविकर के घर पर हमलावरों ने दुस्तार दिखाते हुए दोबारा हमला कर दिया हमलावाद चार पांच संक्या में आकर मीटू रविकर से अपने उपरदर प्रात में की हटाने की धम की भी दिये लगता दो दिनों से घर पर गोली बारी की घसना से जीला परिसर्ट सदक से तथा ग्रामेट सह में हुए हैं क्या मामला हुआ था कल रात फिर आपके घर पे गोली बारी हुई तो कल रात में वो दुबारा मेरे घर पे साड़े दस बिजे रात में आये और आफ यार की जानकारी उनको जो पो गए थी उन्होंने बोला मुझे कि आप आपके वापस दीजिए नहीं तो पांच लाद की कि मुझे आप रंदारी दीजिए एफ यार हटाने के लिए जी अच्छा क्या उन्हों के पास हाथियार भी थे वो सबी लोग जो आये थे जिनका नाम इज्ञ सिंग है उनके भाई थे विजे सिंग बेटा था विनीज सिंग बगना था राउल सिंग और दो वेक्ती थे जि जिनको मैंने देखा जहाँ रोशन जा रही थी मेरे किरकी से मैंने देखा की सभी में हंधियात अब आपना लाग यमी पिस्टल राइफल सभी तरगी क्योंकि वो आप रादी है तो अब आपने क्या इस मामले में पुलिस को कोई इन्फोर्मेशन दी है कोई फायार किया है दुबार की गटना को देखते विए सुबार में फिर आके मैंने इसके से इसी सुठना दी उन्होंने मुझे बोला कि पुलिवार को दुबारा घर पर हमला होने के बाद जीना परिसस्तस ने शफ्रीयाबाद कोफी में आवेदन देते हुए कहां कि 22 नीम 2019 को इंदरुख इसके घर पर हिमांसु शेखर शिंग और फिटल सिंग ने गोली बारी की खटना को अन्जाम दिया था जिसको लेकर नय राम नगर ठाना में केश संख्या 162 upon 19 दर्श किया गया इसकी कारण से चुलाई रभीवार की दात लगभग साड़े दस बजे की मांसु टेकर सिंग और विटल सिंग अपने भाई विजे सिंग एवं अजे सिंग की सभी पीताश्वर्गे मिश्री सिंग तथा बिनित कुम राहुल कुमार हरवे हतियार से लैसो कर घर पर आएं और बोला की केस उठा लो नहीं तो पूरे परिवार को जान से मार देंगे जाते जाते उन्होंने गोली फायर पी और कहा कि पांच लाग जुबे भी घर पर रंगदारी के रूप में पहुचा दो क्या करता परिशत के उपाध्यक्ष पत्ते हैं आपके सदस के घर पे गोली बारी हुई है हमला हुआ इसकी जानकारी है आपको आज तो पेपर में पढ़े है दैनिक भासकर में ये तो पूरे और निमित्ता के तरहत तहत एक जिला परसत के घर पे अगर ये इस धंका घटन हुआ तो हम लोग सारा धरना पर जाएंगे डियम और एसपी डियम साहिब का और ये जिला दिकारी महोदे के यहां और एसपी साहिब के यहां मैं धरना दे दूँगा और हमारे साथ अध्यक्ष महोदे रहेंगे और सारे जिला परसत रहेंगे परसासन से हम अनुरोद करते हैं कि जो भी ये घटना किया है उसको 24 घंटा के अंदर अगर गिरफदार नहीं होता है तो हम लोग परसासन के जिला अधिकारी के सामने धरना पे बैठ जाएंगे शफियाबाद ओपी में आविद्न देने के बाद अपराधियों के गिरिफदारी की मांग को लेकर खित्र शंक्या तीन की जीला परिशद सदस्के मित्र रविकर जीला परिशद अध्यक्ष राम चरित्र मंडल एवं उपाध्यक्ष दुर्गे सिंग के साथ आरक्षी अधिक शक कर्याले पहुँचकर उन्हें भी आवेदन किया चीला परिशद अधियक्ष दुर्गे सिंग ने कहा कि 48 जंते के अंदर अगर हमलावार की गिरफदारी नहीं होटी है तो धर्ना पर्दसन जीप सदस्यों के द्वारा दिया जाएगा लगातार दो दिनों से हो रही गोला बारी से ग्रामिट सहम गया है ग्रामिट्स में इस बात का भै हो गया है कहीं दुबारा खूनी खेल गाउं में नहीं खेला जाने लगे बताते चले कि इन दिरुख में आपसी पर चच्छ बोले कर गोली बारी की घटना होना कोई खारा है पुलिस इस घटना को गंभीता से नहीं लेती है तो बड़ी घटना भी घट सकती है इसके ग्रामिट्स बहुत भैवित है